Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो हम कर रहे हैं अधिगम यानी Learning, इसका अर्थ, इसकी संकल्पना और परिभाषाएँ व प्रभावित करने वाले कारक, ये सब हम कर चुके हैं। बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं हम। नेक्स्ट करेंगे हम अधिगम के प्रकार, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि यहाँ से हर बार जो robert gaine हैं उन्होंने जो अधिगम के प्रकार बताए हैं वहाँ से एक क्वेश्चन जो है वो हमेशा आया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सामान्य तौर पर अधिगम के कितने प्रकार होते हैं वो हम देखेंगे। फर्स्ट है संज्ञान मूलक अधिगम, यानी कि संज्ञान से जो रिलेटेड हो। इसका जो सबसे बेहतर एग्जाम्पल है वो है पुस्तकीय ज्ञान। संज्ञान मूलक अधिगम यानी कि जो संज्ञान से संबंधित हो, जो भी कुछ हम सीख रहे हैं वो हमारे संज्ञान से रिलेटेड होता है और जिसके द्वारा हम बहुत सारे चीजों का अधिगम करते हैं। तो संज्ञान मूलक अधिगम में क्या आता है? पुस्तकीय ज्ञान। नेक्स्ट है गत्यात्मक मूलक अधिगम। जो भी हमारी फिजिकल एक्टिविटी होती है उसके द्वारा जो हम कुछ अधिगम करते हैं, सीखते हैं, वह हमारे गत्यात्मक मूलक अधिगम में आता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर नृत्य करते हैं, संगीत और जो भी हम गेम खेलते हैं, तो वहाँ जिस कौशल का विकास होता है यह हमारे गत्यात्मक मूलक अधिगम में आता है। थर्ड है भावात्मक अधिगम, जो कि भाव से रिलेटेड होता है, हमारे इमोशन से रिलेटेड होता है। वहाँ भी हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, जैसे कि रुचि हो गई, अनुभूति। ठीक है, तो ये सामान्य तौर पर अधिगम के प्रकार है, संज्ञान मूलक अधिगम, गत्यात्मक मूलक अधिगम और भावात्मक मूलक अधिगम। चलिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जो रहेगा वो है robert gaine के अनुसार अधिगम के प्रकार। सबसे फर्स्ट जो बात पूछी जाने वाली एग्जाम के अंदर है वह है robert gaine ने कितने प्रकार बताए हैं अधिगम के, तो उन्होंने आठ प्रकार बताए हैं। तो हम वन बाय वन उनको अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पूछा जाता है कि थर्ड जो प्रकार है वो कौन सा है, फोर्थ कौन सा है, सेवन्थ कौन सा है, या फिर निम्न स्तर का कौन सा है या उच्च स्तर का कौन सा है। चलिए, सबसे पहले यहाँ पर robert gaine की बुक है the condition of Learning. चलिए, robert gaine के अनुसार जो आठ प्रकार हैं अधिगम के, वो बिल्कुल निम्न स्तर से स्टार्ट होते हैं और आपके उच्च स्तर तक जाते हैं। यानी कि निम्न स्तर जो है संकेत या अनुबद्ध अधिगम, सिग्नल Learning जो है वो सबसे निम्न स्तर का है, और जैसे जैसे हम सीखते जाते हैं और लास्ट में जो समस्या समाधान है वो उच्च स्तर का है।
फर्स्ट है संकेत या अनुबद्ध अधिगम। अब ये प्राथमिक स्तर के जो बच्चे होते हैं वहाँ से प्रारंभ होता है, यानी सबसे पहले सीखने के लिए संकेत जानना जरूरी होता है। यहाँ पर जो एक हम थ्योरी पढ़ेंगे, पेवलोव की थ्योरी, ठीक है। तो पेवलोव की थ्योरी इस, इसे हम कहते हैं एस टाइप अनुबंधन। अब पेवलोव की थ्योरी में हमने देखा कि जो कुत्ता था, जैसे ही उसे संकेत मिला वैसे ही उसके मुंह में लार आई, तो वो क्या था, एक संकेत था। जैसे ही हमें रेड सिग्नल मिलता है वैसे ही हम वहाँ, अगर हम कहीं जा रहे हों, रेड सिग्नल देखते हैं तो वहाँ हम रुक जाते हैं। ये क्या है, संकेत है। यह क्लास में अगर बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा हो और टीचर जो है वो संकेत दे दें तो पूरी क्लास जो है वो शांत हो जाती है। तो ये एक तरीके के संकेत होते हैं। तो यहाँ पर रॉबर्ट गैने ने इन्हें बिल्कुल फर्स्ट स्तर पर रखा है, यानी निम्न स्तर पर क्या रखा है, सिग्नल Learning. सबसे पहले अधिगम का प्रकार जो है वो संकेत या अनुबद्ध अधिगम है, यानी संकेत जो है वह सीखना सबसे प्रथम अधिगम है। सेकंड हम देखते हैं उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम, एस आर Learning. यहाँ पर हम जो स्किनर की थ्योरी पढ़ेंगे उसमें भी हम देखते हैं कि जैसे ही उद्दीपक दिखाया जाता है अनुक्रिया होती है, जैसे ही स्टिमुलस दिखाया जाता है रिस्पॉन्स होती है और Learning प्रारंभ हो जाती है। तो इसे हम आर टाइप अनुबंधन भी कहेंगे। सबसे पहले हमने संकेतों के द्वारा सीखा, उसके बाद हमने उद्दीपक के द्वारा अनुक्रिया करना सीखा। तो यह निम्न से उच्च स्तर की ओर ही जाता है। थर्ड है गत्यात्मक या अशाब्दिक अधिगम, यानी मोटर चेनिंग। देखो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनके एक एक जो आपको टाइप हैं ये आपको आने चाहिए। यहाँ बीच में से ही पूछ लिया जाता है, या चार ऑप्शन होंगे उसमें से तीन दे दिए जाएंगे और एक अन्य होगा जिसमें आपको पता करना होगा कि यह रॉबर्ट गेने का अधिगम का प्रकार नहीं है। थर्ड है गत्यात्मक या अशाब्दिक अधिगम। अब गत्यात्मक यानी कि मांसपेशियों से जुड़ा अधिगम, ठीक है, और जो कि अशाब्दिक है। अब ये कैसा अधिगम होता है, इसका एग्जाम्पल देखते हैं कि जैसे गाड़ी चलाने के लिए हमारी बॉडी की जो सभी मांसपेशियां होती हैं उनका कार्य करना जरूरी आना चाहिए, ठीक है। तो शरीर का एक साथ मांसपेशियों का कार्य करना, यह कौन सा अधिगम है, गत्यात्मक या अशाब्दिक अधिगम। क्योंकि अगर वहां पर हम केवल अपने हाथों का ही यूज करेंगे और आंखों का यूज नहीं करेंगे तो वह अच्छे तरीके से हम गाड़ी भी नहीं चला पाएंगे। तो ये इसी तरीके का अधिगम है। यहाँ आप जो भी एग्जाम्पल मैं आपको बता रही हूँ वो भी आप अपने नोटबुक में उन्हें एग्जाम्पल के तौर पर लिखते जाएं, जिससे कि ये याद करने में आसानी रहती है। तो हमने देखा कि सबसे पहले हमें संकेत मिला, संकेत के द्वारा सीखा, फिर हमने उद्दीपक दिखाया गया तो उसके साथ अनुक्रिया की, फिर हमने पूरी बॉडी की जो मांसपेशियां थी उसके द्वारा अधिगम करना सीखा। चलिए नेक्स्ट है शाब्दिक श्रृंखला अधिगम, वर्बल चेनिंग।
यहाँ पर शब्दों की जो अभिव्यक्ति होती है उसके द्वारा सीखा जाता है। जैसे कि अगर कविताएँ पढ़नी हो या कोई स्टोरी पढ़नी हो, ठीक है, तो बोलते वक्त जो शब्द का लगातार उच्चारण, तो वहाँ हम शब्दों का ही यूज करते हैं, उसके द्वारा हम क्या करते हैं, अधिगम। तो जो हमने फर्स्ट से लेकर फोर्थ तक जो हमने प्रकार पढ़े, ये तो आपके प्राथमिक स्तर तक होते हैं, यानी कि फर्स्ट से लेकर फिफ्थ क्लास तक। वहाँ पर हमें यहाँ तक का अधिगम जो है वो आना चाहिए रॉबर्ट गैने के अनुसार, यानी शाब्दिक अधिगम जो है वो एक प्राथमिक स्तर के बालक को आ जाना चाहिए। चलिए अब हम उच्च स्तर की बात करते हैं। बहुविभेदन अधिगम फिफ्थ है, बहुविभेदन अधिगम यानी मल्टीपल डिस्क्रिमिनेशन। इसमें क्या होता है कि बालक जो है वो बहुत सारी यानी विभिन्न तरह की परिस्थितियाँ उसके सामने आती हैं, तो उनमें क्या अंतर करना, उनमें तुलना करना सीखता है। जैसे कि दो गेम ले लीजिए, क्रिकेट या फुटबॉल, ठीक है, तो यहाँ पर वह अंतर करना सीख जाता है। अब वो ये नहीं कहता है कि ये जो है एक प्रकार का गेम है, वो ये कहता है कि ये तो क्रिकेट है, ये फुटबॉल है, यानी उनमें अंतर करना उसे आ जाता है। तो ये कौन सा अधिगम है, बहुविभेदन अधिगम, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यानी कि बहुत सारे जब क्रियाएँ की जाती हैं तो उनमें विभेद कर पाना, यहाँ वह सीख जाता है। नेक्स्ट है संप्रत्यय अधिगम यानी कंसेप्ट Learning. तो अभी संप्रत्यय अधिगम में क्या होता है कि यहाँ पर जो अंतर या तुलना करना सीख गया है, तो उसके बाद अगर उसे कोई संप्रत्यय यानी कोई कंसेप्ट दिया जाता है तो वह वहाँ पर वो वह चीज को सीख जाता है। जैसे कि अगर उससे पूछा जाए कि जंगली जानवर और पालतू जानवर, इन दोनों में क्या अंतर होता है, तो अंतर जो है वह स्पष्ट करना वह पहले सीख गया था, लेकिन यहाँ पर उसे अगर बहुत सारे जानवरों का एक साथ चित्र दे दिया जाए तो उनमें वह निकाल लेगा कि कौन सा जंगली जानवरों का है और कौन सा पालतू पशुओं का है, क्योंकि उसने अपने माइंड में संप्रत्यय जो है वो कंसेप्ट जो है वो बनाना सीख लिया है। ठीक है, तो यानी संप्रत्यय अधिगम में यानी कि वहाँ पर जो कंसेप्ट है वो उसके क्लियर होंगे और उसके द्वारा वह सीखेगा। नेक्स्ट है सिद्धांत निर्माण। अब यहाँ पर मेरी या आपकी उम्र के जो बच्चे होते हैं वहाँ तक आ जाते हैं, यानी यहाँ पर जो अधिगम है उच्च स्तर का होता है। यहाँ पर कुछ रूल होते हैं, जैसे मैथ्स के अलग रूल होते हैं, साइंस के अलग रूल होते हैं या व्याकरण के अलग नियम होते हैं। तो कोई भी नियम जो है उनमें अंतर कर पाना वह पांचवें जो चरण था उसमें सीख चुका था, कंसेप्ट जो है वो उसका बन चुका है और अब उसे पता है कि मैथ के रूल अलग हैं, साइंस के रूल अलग हैं और ग्रामर के रूल अलग हैं, वो एक दूसरे को वहाँ पर मिला नहीं रहा है। तो यहाँ उसने जो सिद्धांत हैं उसके अनुसार सीख लिया है।
उसके बाद उसकी जो भी समस्याएँ थी वो समाप्त हो गई, यानी कि उसके समस्याओं का समाधान हो गया। तो यहाँ पर जो पूछा जाने वाला एग्जाम में क्वेश्चन है, अब मैं आपको वो बता देती हूँ। फर्स्ट आपसे पूछा जाएगा रॉबर्ट गैने के अनुसार अधिगम के कितने प्रकार हैं? आपका आंसर होगा आठ प्रकार। रॉबर्ट गैने की कौन सी बुक है? आपका आंसर होगा द कंडीशन ऑफ Learning. उसके बाद यह पूछा जाएगा कि निम्न स्तर पर रॉबर्ट गैने ने किस अधिगम को रखा? आंसर होगा संकेत या अनुबद्ध अधिगम। और उच्च स्तर पर किसे रखा? समस्या समाधान को। ये तो आपके बिल्कुल टिप्स पर याद होने चाहिए। उसके बाद जो आठ प्रकार है इनके नाम आपको याद होने चाहिए। संकेत या अनुबद्ध अधिगम, उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम, गत्यात्मक अशाब्दिक अधिगम, शाब्दिक श्रृंखला अधिगम, बहुविभेदन अधिगम, संप्रत्यय अधिगम, सिद्धांत निर्माण और समस्या समाधान। तो ये उच्च स्तर का अधिगम होता है। आज हमने रॉबर्ट गैने के अनुसार और जो भी सामान्य प्रकार थे अधिगम के वो हमने देखे और इसे हमने अच्छे से समझा। आप एक दो बार इन्हें बार रिवाइज करिएगा जिससे कि आपको ये और भी अच्छे से याद हो जाएगी। यहाँ से प्रश्न जो है वो आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.